Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, यूपी Gk का, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है कहां पर? सिंपल भी है और कई बार आपको बता चुका हूं, दोबारा आ गया है तो कोई बात नहीं। तो उत्तर प्रदेश में रेल कोच फैक्ट्री की जो स्थापना है ये रायबरेली में की जा रही है, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। कन्हैया लाल माणिकलाल केंद्रीय संस्थान कहां पर स्थित है? इस क्वेश्चन का आंसर सोचो, तब तक मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं। दोस्तों, अनअकैडमी पर सेकेंड नवंबर यानी कि दो नवंबर से आपका एक कोर्स स्टार्ट होने वाला है यूपी जेल वार्डर के लिए। इसमें आपको रिवीजन बैच होगा। अगर ऐसे बच्चे जिन्होंने बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं की और जो बेचारे भूल गए, क्योंकि आपके एग्जाम ये जो रिफॉर्म आए थे यानी कि दोबारा फॉर्म जो भरे गए थे पहले 2016 में फिर 2018 में, उसके बाद से इसका एग्जाम 2020 में हो रहा, वो भी दिसंबर में। तो कई बच्चे बेचारे भूल गए होंगे और बेचारे तैयारी नहीं कर पा रहे होंगे। तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए रिवीजन बैच लेकर के आया है यूपी जेल वार्डर के लिए, जो कि सेकेंड नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट होता है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। फिलहाल इन्फॉर्मेशन थी तो मैंने आपको बता दी, ठीक है। तो आप लोग तैयार रहिएगा, जैसे ही कोर्स का लिंक एक्टिवेट होता है तो मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो आपने इसका आंसर सोच लिया होगा कि कन्हैया लाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका आगरा में स्थित है, पहला ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश प्रारंभिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान कब शुरू हुआ, जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश प्रारंभ उत्तर प्रदेश प्रारंभिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान कब शुरू हुआ उत्तर प्रदेश में? वर्ष 2000 में शुरू हुआ ये, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम प्रारंभ किया गया कब, जल्दी बताओ। सिंपल क्वेश्चन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है। उत्तर प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? तो यह उन्नीस सौ पंचानवे प्रारंभ किया गया, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। दोस्तों यहाँ पर एक बात और बताना चाहूंगा कि आप लोगों के लिए मैं हर क्षेत्र से वीडियो लेकर के आ रहा हूं, जैसा कि आपका यूपी जेल वार्डर में पूछा जाना है। 500 लाइक का टारगेट रखते हैं, फिर भी आप लोग पता नहीं क्यों लाइक नहीं करते, जैसे मेरे जेबों में पैसा पहुंच जा रहा है। अरे भैया, लाइक करने के लिए कोई भी ना मुझे पैसा मिलता है और ना आपको कोई पैसा देना पड़ता है। बस लाइक के लिए मैं इस, इसलिए बोलता हूँ कि जब मैं लाइक का रेशियो देखता हूँ ना तो मुझे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ, कि कम से कम मेरे जो स्टूडेंट है वो मेरी वीडियो को पसंद कर रहे हैं। अभी आप आकर के देखोगे मेरी स्थिति, मुझे जुकाम हो रखा है, आप आवाज़ से समझ रहे होंगे, लेकिन उसके बाद भी एक भी दिन की छुट्टी नहीं करता हूँ मैं, रेगुलरली आपको वीडियो प्रोवाइड करवाता हूँ और जो चीज़ आप बोलते हैं वो अगले दिन ही अप्लाई कर देता हूँ। कोई बच्चा बोलता है सर इस तरह के क्वेश्चंस लेकर के आओ, ठीक है भैया सुन लिया, और अगले दिन ही अप्लाई कर देता हूँ। तो उसके लिए मुझे मोटिवेशन की ज़रूरत होती है और वो मोटिवेशन जब आप अच्छे कमेंट्स करेंगे, लाइक करेंगे तभी मिलेगा, वरना तो मैं अपना काम कर ही रहा हूँ। ठीक है, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह कहाँ पर स्थित है? यह झांसी में स्थित है। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और यहीं का मैं हूँ। कई बच्चे का कमेंट आया था सर झांसी में से मैं भी हूँ, आप एड्रेस बताइए। तो एड्रेस तो नहीं बता पाऊंगा फिलहाल, बस आप पढ़ते रहिए। UPSI डीसी द्वारा विशिष्ट उद्योग हेतु उद्योग पार्क स्थापित किए गए, उस पार्क को चिन्हित कीजिए जिसका स्थान सही नहीं दिखाया गया। बायोटेक्नोलॉजी पार्क लखनऊ में है, ठीक है। अप्रैल पार्क नोएडा, ये पता नहीं हो सकता है सही हो। प्लास्टिक सिटी कानपुर, ये तो आपका बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। और लेदर टेक्नोलॉजी पार्क उन्नाव बिल्कुल ठीक है। अप्रैल पार्क ये नोएडा में नहीं है, तो ये जो अप्रैल पार्क है ना, ये इसकी स्थापना पहले नोएडा में की जा रही थी, फिर आपका ये आगरा में स्थानांतरित हो गया। इस वजह से आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया, मोस्टली पूछा नहीं जाएगा, लेकिन याद कर लो तीसरा दूसरा ऑप्शन करेक्ट है। यमुना एक्सप्रेस वे कहाँ से कहाँ तक है? सिंपल है और पता भी होना चाहिए आपको यमुना एक्सप्रेस वे के बारे में। तो यमुना एक्सप्रेस वे ये आपका ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है किस क्षेत्र का? चरकुला की बात हो रही है कि चरकुला जो है प्रमुख लोक नृत्य किस क्षेत्र का है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका ब्रजभूमि क्षेत्र का, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट होगा। चरकुला ब्रजभूमि क्षेत्र का प्रमुख लोक नृत्य है। ठीक है, जीटी रोड नहीं गुजरती, जीटी का मतलब ग्रांड ट्रंक रोड का मतलब हो रहा है, ये कहाँ से नहीं गुजरती जल्दी बताओ। देखो इलाहाबाद से गुजरती, आगरा से गुजरती, मुगल सराय से भी गुजरती, लेकिन ये अलीगढ़ से होकर नहीं गुजरती, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अलीगढ़ से होकर नहीं गुजरती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है? कौन सा क्षेत्र उत्तर प्रदेश का ऐसा क्षेत्र है जहां पर सबसे ज्यादा बाढ़ देखने को मिलती है? तो कौन सा क्षेत्र है? पूर्वी क्षेत्र, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा प्यारे दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी लोग जानते हैं कि आंवला जो है वो विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत है, ठीक है ना। और आंवला उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो ये प्रतापगढ़ में पाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, ठीक है, प्रतापगढ़। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। रानी लक्ष्मीबाई बांध स्थित है कहाँ पर या किस नदी पर है? जल्दी बताओ, रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताइए। तो रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है ना, ये बेतवा नदी पर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर? बेतवा नदी पर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। 2011 में उत्तर प्रदेश का अभिलिखित यानी कि रिकॉर्डेड वन क्षेत्र अपने कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना है? जल्दी बताओ। तो कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंट है ये? सात परसेंट है, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। कौन सा दोस्तों? तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक उपज कौन सी है? जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक उपज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो कौन सी है? तो वह है आपकी गन्ना। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा दोस्तों? करेक्ट होगा। उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक उपज है आपकी गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि हैंड बुक ऑफ एग्रीकल्चर प्रकाशित होती है। हैंड बुक ऑफ एग्रीकल्चर का किस संस्थान से या किस मंत्रालय से? तो आपका सही आंसर हो जाएगा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद से, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चत्र, चर्च का निर्माण करवाया। कहाँ पर करवाया बेगम समरू ने? तो देखो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सरदना में, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? आला ये बुंदेलखंड क्षेत्र का है, ठीक है। बिरहा पूर्वांचल का है, बिल्कुल ठीक है। चैती रुहेलखंड क्षेत्र का है, बिल्कुल ठीक है। कजरी अवध, बस यही गलत है। कजरी जो है ना ये पूर्वी उत्तर प्रदेश का है और वहीं पर प्रसिद्ध है ये, तो यही गलत सुमेलित है। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है, वही आपको बताना है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है ये हमको बताना है। कबीर पंथियों का पवित्र स्थल मगहर में है, ये तो बिल्कुल ठीक है। भगवान बुद्ध का निर्माण स्थल कुशीनगर में, ये भी बिल्कुल ठीक है। सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार देवा शरीफ में, ये बिल्कुल ठीक है। अट्ठाईस हजार ऋषियों की तप तप तपस्थली संख्या, बस यही गलत है। ये संख्या में नहीं, ये बलिया या लखनऊ में है, एक बार चेक कर लेना। तो चौथा ऑप्शन यहाँ बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? जोश मलिहाबाद ठीक है, रघुपति साहेब फिराक कानपुर, बस यही गलत है। रघुपति साहेब फिराक जो है ये लखनऊ से थे, ठीक है। इनका नाम पता कैसे? जोश मलिहाबादी कहते थे इन्हें, फिराक लखनवी कहते थे, जिगर मुरादाबादी ऐसे कहते थे, चकवस्त लखनवी ऐसे कहते थे, इनके नाम ऐसे पुकारे जाते थे। तो यहाँ पर फिलहाल दूसरा ऑप्शन जो है वो गलत सम्मिलित है। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा और वो क्वेश्चन आपसे यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा जा चुका है। मैथिली शरण गुप्त का जो जन्म है वो उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है इसलिए मैंने आपसे पूछा, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके 20 यूपी Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कवर करवा दिए। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।